इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Eztadiol टैबलेट एक महिला सेक्स हार्मोन यानी कि एस्ट्रोजन है। यह एक प्रकार की हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी यानी कि एचआरटी है, जिसका उपयोग रजोनिवृत्ति यानी कि गर्म फ्लश, योनि का सूखापन और खुजली, एस्ट्रोजन की कमी और हड्डियों के पतले होने यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस से जुड़े लक्षणों के इलाज के लिए किया जाता है। कुछ मामलों में Eztadiol टैबलेट का उपयोग स्तन कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर के साथ साथ अन्य कैंसर रोधी दवाओं के इलाज के लिए भी किया जाता है। दवा को पानी के साथ निगलना है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर प्रभाव के लिए इसे हर दिन एक निश्चित समय पर लेना याद रखें। खुराक और अवधि आपके डॉक्टर द्वारा तय की जाएगी ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। यदि आप एक खुराक लेना भूल गए हैं तो याद आते ही इसे ले लें। किसी भी खुराक को न छोड़ें और उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। अपने चिकित्सक से परामर्श के बिना उपचार को अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि इससे इस दवा की शक्ति प्रभावित हो सकती है। इस एचआरटी के सबसे आम दुष्प्रभाव सिरदर्द, स्तन दर्द, अनियमित योनि से रक्तस्राव या स्पॉटिंग, पेट में ऐंठन या सूजन, मतली, उल्टी और बालों का झड़ना है। कुछ चेतावनी संकेत और लक्षण जिन्हें तत्काल चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता है वे हैं स्तन गांठ, असामान्य योनि रक्तस्राव, चक्कर आना और बेहोशी, गंभीर सिरदर्द, सीने में दर्द, सांस की तकलीफ, आपके पैरों में दर्द आदि। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को यह बताना ज़रूरी है कि क्या आप उसी बीमारी या अन्य बीमारियों के लिए हाल ही में कोई अन्य दवा ले रहे हैं या ले रहे हैं। इस एचआरटी के साथ शुरू करने से पहले आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए यदि आपके पास अस्पष्टीकृत योनि से रक्तस्राव का इतिहास है या यदि आपके पैरों या आपके फेफड़ों में कभी रक्त का थक्का है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको यह दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपके शरीर पर इस दवा के प्रभाव और दुष्प्रभावों को जानने के लिए आपका डॉक्टर आपको कुछ नैदानिक प्रयोगशाला परीक्षणों का सुझाव दे सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।